नमस्काल मैं हुनी रजमिश्टो राद देख रहे हैं आज की खबर उत्तर प्रदेश के जिला अस्पतालों की स्थिति किसी से छुपी नहीं है वहाँ पर डॉक्टर किस तरह से मरीजों का इलाज करते हैं या नहीं करते हैं उसकी पूरी सच्चाई हम आज आज आपको बताएंगे उत्तर प्रदेश के हाथ रस जिले की ये पूरी खबर है जिला महिला अस्पताल में तैनाच्य के सकवव कर्मचारियों ने डिलिवरी के लिए आई प्रसूता को वापस लोटा दिया जिसके बाद महिला ने अस्पताल के गेट के बाहर खुले आस्मान के नीचे पेशाब घर के सामने बच्चे को जर्म दिया बाद में जच्चा बच्चा को अस्पताल में भरती कराय गया मामले की जाज की जा रही है यह पूरा मामला हाथ रस की कोतवाली सासनी शेत्र के गाउन नगला वीर सहायका है यहां पर ग्यानवती की पत्मी नहार सिंग बुधवार शाम को प्रसोपीला हुई परिजन उन्हें डिलिवरी के लिए महिला चिकिसाले लेके गए और ओप है कि महिला अस्पताल में रही थी इसी बीच नगला संयुक्त अस्पताल के गेट पर उसे प्रसोपीला शुरू हो गई यह देखकर काफी महिलाएं वहां कत्रित हो गई महिलाओं ने खुले आसमान के नीचे प्रिशाब घर के बाहर महिला की डिलिवरी कराई इसकी सूचना स्वास विभाग के अध अधिकारी कुछ बोलने को तयार नहीं है अधिकारियों को कहना है कि खुले आसमान के नीचे हुई डिलिवरी के बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं है अगर ऐसा हुआ है तो यह गलत है महिला उसके नवजाज शिशू को अस्पताल में भरती कर लिया गया है मामले की प लेकिन अस्पताल प्रशासन के जो लापरवाख कर्मचारी हैं उन्होंने महिला को उसके हाल पर छोड़ दिया था फिलाल जच्चा और वच्चा पूरी तरह से स्वस्थ हैं और अस्पताल प्रशासन की पोल खोलती हुए खबर अगर आप देख रहे हैं तो अगली बार सा कि इसलीह एशक मेरे बहा DRuciones के बार माँ पैसो रहार ने का लेगे यहोंसे को ले कि अचमा को लेगे थी हुए तैंट से क्या फिर प्र 180 प्रशाओ हुए तैस्यान आपकर अज़िपती अनम क्या नार्जी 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 एक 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 जानकारी और तमाम खबरों के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रही आज की खबर